हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 25 अप्रैल 2019 और यह हमारी 136वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसे आप सॉल्व जरूर करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कहाँ नेवल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस 2019 का आयोजन किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है नई दिल्ली। हाल ही में नई दिल्ली में नेवल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस 2019 का आयोजन किया गया है। यह सम्मेलन तीन दिन तक चलेगा। इस सम्मेलन में नौसैनिक कमांडरों के बीच विचारों का आदान प्रदान किया जाएगा। साथ ही ऑपरेशनल लॉजिस्टिक्स, प्रशिक्षण और प्रशासनिक गतिविधियों की समीक्षा भी की जाएगी। दोस्तों, अब बात आई है नई दिल्ली की, तो आपको मैप में नई दिल्ली के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है दिल्ली को दर्शाती है। दिल्ली के गवर्नर हैं अनिल बैजल और मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। दोस्तों, 1911 में भारत की राजधानी दिल्ली बनाई गई थी। तो दोस्तों, इतना आपको दिल्ली के बारे में याद रखना है। Next question, Beijing international film festival 2019 में किस भारतीय फिल्म ने बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का पुरस्कार जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है भयानकम। भयानकम फिल्म ने इस बीजिंग इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2019 में बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का पुरस्कार जीता है। यह एक मलयालम फिल्म है। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं जयराज। सिनेमेटोग्राफी का काम निखिल एस प्रवीण ने किया है। इस फिल्म में को पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में भी सर्वश्रेष्ठ सिनेमेटोग्राफी का पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, तो इतना आपको भयानकम फिल्म के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे हस्तशिल्प निर्माण संबंधन परिषद का चेयरमैन चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है रविंद्र कुमार पस्सी। रविंद्र कुमार पस्सी को हस्तशिल्प निर्यात संबंधन परिषद का चेयरमैन बनाया गया है। इन्हें ओपी प्रदालका का स्थान दिया गया है। यह परिषद एक गैर लाभकारी संगठन है। दोस्तों, इसका उद्देश्य हस्तशिल्प उत्पादों को निर्यात को बढ़ावा देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने एनआरआई लोगों को पेपरलेस खाता खोलने की सुविधा दी है? जिसका सही ऑप्शन है आईडीबीआई। हाल ही में आईडीबीआई बैंक ने एनआरआई लोगों को पेपरलेस खाता खोलने की सुविधा प्रदान की है। दोस्तों, हाल ही में आईडीबीआई बैंक ने एनआरआई इंस्टा ऑनलाइन सुविधा लॉन्च की है। इसके द्वारा आप प्रवासी भारतीय बिना किसी डॉक्यूमेंट के खाता खुलवा सकते हैं। एक इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, यह सुविधा सिर्फ उन लोगों को है जो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स संगठन के सदस्य हैं। दोस्तों, अब बात आई है आईडीबीआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इस बैंक की स्थापना 1 जुलाई 1964 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। सीईओ और एमडी हैं राकेश शर्मा और आईडीबीआई बैंक के चेयरमैन हैं हेमंत भार्गव। तो दोस्तों, इतना आपको आईडीबीआई बैंक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 23 अप्रैल। हाल ही में 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस मनाया गया है। यह दिवस प्रतिवर्ष 23 अप्रैल को आयोजित किया जाता है। लोगों की पुस्तक के प्रति रुचि कम होती जा रही है, इसी रुचि को बढ़ाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। इस दिवस का आयोजन यूनेस्को द्वारा किया जाता है। उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार विश्व पुस्तक दिवस मनाया गया था। दोस्तों, शारजाह को इस साल वर्ल्ड बुक राजधानी यानी विश्व पुस्तक राजधानी चुना गया है। तो दोस्तों, इतना आपको विश्व पुस्तक दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2019 का फाइनल अब कहां खेला जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है हैदराबाद। हैदराबाद में आईपीएल 2019 का फाइनल खेला जाएगा। इससे पहले यह फाइनल चेन्नई में खेला जाना था, पर कुछ कारणों की वजह से यह अब हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा। आपको बता दें, आईपीएल का फाइनल 12 मई को होना है। दोस्तों, अब बात आई है आईपीएल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको आईपीएल के बारे में बता दें। आईपीएल का full form Indian Premier League होता है। इसका पहला संस्करण 2008 में खेला गया था। आईपीएल में कुल 8 टीमें हैं। सुरेश रैना ने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं आईपीएल में। लसित मलिंगा ने सबसे ज़्यादा विकेट आईपीएल में लिए हैं। दोस्तों, मुंबई और चेन्नई तीन-तीन बार आईपीएल खिताब जीत चुकी है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, हाल ही में मुंबई टीम ने आईपीएल में पहली बार 100 मैच जीते हैं। हाल ही में कौन सा ऐतिहासिक स्थल पर्यटन निगम को सौंपा जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मोती महल। हाल ही में मोती महल पर्यटन निगम को सौंपा गया है। दोस्तों, एक साल पुराना यह ऐतिहासिक स्थल gwalier में स्थित है। हाल ही में लोक निर्माण विभाग ने राज्य के पर्यटन निगम को यह महल सौंपा है। इस महल में यह हेरिटेज होटल खोले जाने की प्लानिंग पर्यटन निगम कर रहा है। होटल बनने के बाद इस महल में छह कमरे मिलेंगे। हाल ही में यहाँ पर कई सरकारी दफ्तर जैसे आबकारी विभाग, भू अभिलेख विभाग, राजस्व विभाग, परिवहन विभाग आदि संचालित किए जा रहे हैं। तो इतना आपको मोती महल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh में अध्यापकों को कितने रुपए का बजट आवंटित किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 200 करोड़ रुपए। 200 करोड़ रुपए का बजट Madhya Pradesh के अध्यापकों को आवंटित किया गया है। Madhya Pradesh के 98 यानी नवासी विकास खंडों के स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों को मार्च माह का वेतन नहीं दिया गया था, इसलिए यह बजट आवंटित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको मैप में Madhya Pradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। तो इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के सरकारी स्कूलों को दिल्ली की तरह स्मार्ट स्कूल बनाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh के सरकारी स्कूलों को दिल्ली की तरह स्मार्ट स्कूल बनाया जाएगा। माह के अंतर्गत Madhya Pradesh के शिक्षा विभाग के अधिकारी दो बार दिल्ली के स्कूलों की विजिट कर चुके हैं। Madhya Pradesh में शिक्षा की गुणवत्ता और स्कूलों में सुधार के लिए सुझाव भी साझा किए गए हैं। दोस्तों Madhya Pradesh में शिक्षा बजट मात्र 3% है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh के किस जिले में हाईटेक लैब बनाई जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है gwalier. Gwalier में हाईटेक लैब बनाई जाएगी। सेंट्रल लाइब्रेरी की ओर से शहर में युवाओं और महिलाओं को कंप्यूटर सीखने और उससे दक्षता हासिल करने शॉर्ट टर्म प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। ई बिल ऑनलाइन बिक्री और जीएसटी को देखते हुए 15 से 90 दिन का कोर्स शामिल किया गया है। दोस्तों अब बात आई है gwalier की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको gwalier के बारे में बता दें। Gwalier के किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। Gwalier में भारत का दूसरा सूर्य मंदिर है जो मुरार में स्थित है। दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई शारीरिक परीक्षण केंद्र Gwalier में स्थित है, जो भारत का पहला शारीरिक परीक्षण केंद्र है। तानसेन की समाधि, जयविलास पैलेस, गुजरी महल, मान मंदिर, मोती महल, सास बहू का मंदिर, ये सभी Gwalier में ही स्थित हैं। घाटी गांव में सोन चिड़िया संरक्षण अभ्यारण्य भी बनाया गया है। तो दोस्तों इतना आपको Gwalier जिले के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में मतदाता जागरूकता को लेकर किस जिले में पोस्टर पेंटिंग प्रतियोगिता रखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। हाल ही में सतना में यह मतदाता जागरूकता को लेकर पोस्टर और पेंटिंग प्रतियोगिता रखी गई है। इस प्रतियोगिता में पेंटिंग के अलावा और भी कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। दोस्तों अब बात आई है सतना जिले की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सतना जिले के बारे में बता दें। चूना और सीमेंट उद्योग के नाम से सतना को जाना जाता है। दोस्तों मैहर, जिसे सरकार ने पवित्र नगरी घोषित किया है, यह सतना में ही स्थित है। उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत अकेडमी भी मैहर में ही बनाई गई है। मझगांव में हीरे की खदानें हैं और भरहुत में प्रसिद्ध स्तूप मौजूद हैं। मंदाकिनी, टोंस और सोन सतना जिले की प्रमुख नदियां हैं। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, चित्रकूट भी सतना जिले में ही स्थित है।
दोस्तों इतना आपको Madhya Pradesh के सतना जिले के बारे में याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में किस देश में अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला शुरू हुआ है? जिसका सही ऑप्शन है यूएई। हाल ही में यूएई में अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला शुरू हुआ है। इस मेले का यह उनतीसवां संस्करण है जो अबू धाबी में शुरू हुआ है। भारत इस मेले में गेस्ट ऑफ ऑनर है। इस मेले में 50 से ज़्यादा देश के लोग हिस्सा ले रहे हैं। दोस्तों 5 लाख के समथिंग बुक्स की प्रदर्शनी रखी गई है। मेले का समापन 30 अप्रैल को होगा। विश्व पुस्तक दिवस पर यह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला शुरू किया गया है। दोस्तों अब बात आई है यूएई की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है यूएई को दर्शाती है। यूएई की राजधानी है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और राष्ट्रपति है खलीफा बिन जयाद अल नाहयान। तो दोस्तों इतना आपको यूएई के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों हमारी एक और सीरीज Madhya Pradesh 30 इंपॉर्टेंट डेज का तीसरा पार्ट आ चुका है, जिसे आप जाकर देखें। इसमें बायो, फिजिक्स, केमिस्ट्री और Madhya Pradesh के इम्पोर्टेंट फैक्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं, आप इसको जरूर देखें। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।